Hello viewers, welcome to our channel world style family food. कैसे हैं आप सब व्यूअर्स? आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं एक ट्रेडिशनल रेसिपी जिसका नाम है mutton white karahi, जो कि बहुत मज़ेदार और आसान तरीके से बनकर तैयार हो जाती है और इसके लिए सिंपल इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी जो कि आपके किचन में ऑलरेडी अवेलेबल होंगे। चलिए सीख लेते हैं कि इसको कैसे बनाना है। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपसे कोई भी स्टेप मिस ना हो। सबसे पहले एक कंटेनर में दो कप पानी शामिल कीजिए, साथ ही शामिल कर दीजिए मटन। मैं यहाँ पे वन के जी मटन यूज़ कर रही हूँ। अगर आपने ज़्यादा मटन बनाना हो तो आपने मसालों को इस हिसाब से एडजस्ट कर लेना है। अब इसमें शामिल कीजिए वन टीस्पून नमक, वन टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। अब अच्छे तरीके से इसको हिला लीजिए और लिड लगाकर चालीस से पैंतालीस मिनट तक के लिए पका लीजिए ताकि गोश्त अच्छे तरीके से गल जाए और गोश्त का पानी खुश्क हो जाए। अगर आप कुकर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो पंद्रह से बीस मिनट काफ़ी होंगे। ये देखिए गोश्त का सारा पानी खुश्क हो चुका है और गोश्त अच्छे तरीके से गल चुका है। मजीद गोश्त को हम भुनाई के दौरान पका लेंगे। अब एक कढ़ाई ले लीजिए, इसमें शामिल कीजिए आधा कप ऑयल और बड़े साइज़ का चॉप प्याज को इसमें शामिल कर दीजिए और प्याज के सॉफ्ट होने तक इसको पका लीजिए। जब प्याज सॉफ्ट हो जाए तो इसमें शामिल कीजिए साबुत गरम मसाला और ज़ीरा वन टीस्पून, हरी मिर्चें और अच्छे तरीके से मसालों को भून लीजिए एक से दो मिनट के लिए। अब इसमें शामिल कीजिए उबला हुआ गोश्त और अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लीजिए। अब शामिल कीजिए लहसुन अदरक का पेस्ट। व्यूअर्स, लहसुन अदरक ऐड करने से गोश्त की जो मखसूस स्मेल है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और अगेन एक से दो मिनट के लिए इसकी भुनाई कर लीजिए। अब शामिल कीजिए नमक हस्ब ज़रूरत, वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर, वन टीस्पून सफ़ेद मिर्च पाउडर, वन टीस्पून सूखा धनिया पाउडर और वन टीस्पून इसमें शामिल कर दीजिए ज़ीरा पाउडर। आप मिक्स कर लीजिए और चार से पाँच मिनट के लिए गोश्त को मज़ीद भूनिए ताकि जो मसाले हमने ऐड किए हैं वो गोश्त में अच्छे तरीके से अब्जॉर्ब हो सके। व्यूअर्स, इस रेसिपी में बहुत ही कम मसालों का इस्तेमाल होता है जिसकी वजह से गोश्त का अपना फ्लेवर है वो बहुत इन्हेंस होगा। अब इसमें शामिल कीजिए एक कप दही और दही ऐड करने के बाद हाई फ्लेम पर इसकी भुनाई कर लीजिए दो से चार मिनट के लिए ताकि दही का फ्लेवर अच्छे तरीके से चला जाए गोश्त के अंदर। जब दही बिल्कुल खुश्क हो जाए तो इसमें शामिल कीजिए वन कप क्रीम। यहाँ पे मैं फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। फ्लेम को आपने मीडियम रखना है। अब इसमें शामिल कीजिए आधा कप दूध, जिसकी वजह से बहुत मज़ेदार ग्रेवी बनकर तैयार होगी। अब अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। अब मज़ीद एक से दो मिनट के लिए पका लीजिए ताकि ग्रेवी थोड़ी सी थिक हो जाए। अब इसमें शामिल कीजिए कटा हुआ हरा धनिया, कटा हुआ अदरक, कटी हुई हरी मिर्चें और अगेन मिक्स कर लीजिए। मज़ेदार सी mutton white karahi बिल्कुल तैयार है। अब इसको डिश आउट कर लीजिए और गर्मा गर्म चपाती या नान के साथ सर्व कीजिए। व्यूअर्स, आप इस आसान सी रेसिपी को अपने घर में होने वाली किसी भी दावत, किसी भी पार्टी में बना सकते हैं और मेहमानों का दिल जीत सकते हैं। मेरे रिकमेंडेशन पर इस रेसिपी को एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे यकीन है कि आपको और आपके घर वालों को ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वर्सटाइल Family Food के नाम से इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी हमारे पेजेस मौजूद हैं, आप उनको फॉलो कर लीजिए ताकि वहाँ पे जो कंटेंट अपलोड होता है आप उनको भी आसानी से देख सकें। मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने मेरी वीडियो को देखने के लिए वक्त निकाला। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। Bye bye.